नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पूर्व क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर भी डीप फेक का शिकार हुए हैं। उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वे Skyward Aviator Quest gaming app को प्रमोट करते नजर आ रहे हैं। खुद सचिन ने सोशल मीडिया पर इस वीडियो को पोस्ट करके लिखा कि ये वीडियो नकली है और आपको धोखा देने के लिए बनाया गया है। टेक्नोलॉजी का इस प्रकार का दुरुपयोग बिल्कुल गलत है। उन्होंने इस मैसेज के साथ भारत सरकार, सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर और महाराष्ट्र साइबर पुलिस को टैग किया है। इस फेक वीडियो में वे ये कहते नजर आ रहे हैं कि उनकी बेटी सारा इस गेम से रोजाना बड़ी मात्रा में पैसा निकालती है। वे लोगों को बताते हैं कि मुझे आश्चर्य होता है कि अब अच्छा पैसा कमाना कितना आसान हो गया है। पिछले साल नवंबर में रश्मिका मंदाना का एक डीपफेक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था, जिसमें एआई टेक्नोलॉजी से एक इन्फ्लुएंसर के चेहरे पर बड़ी सफाई से रश्मिका का चेहरा मॉर्फ किया गया था। सोशल मीडिया पर हजारों लोगों ने रश्मिका के इस फेक वीडियो को असली समझ लिया, क्योंकि उसमें दिख रहे एक्सप्रेशन बिल्कुल रियल लग रहे थे। हालांकि ये महिला रश्मिका नहीं बल्कि ज़ारा पटेल नाम की एक लड़की थी, जिसके चेहरे को बदलकर रश्मिका का चेहरा लगा दिया गया था। एआई और साइबर एक्सपर्ट पुनीत पांडे बताते हैं कि अब रेडी टू यूज टेक्नोलॉजी और पैकेज उपलब्ध हैं। अब इसे कोई भी उपयोग कर सकता है। वर्तमान टेक्नोलॉजी में अब आवाज़ भी इम्प्रूव हो गई है। इसमें वॉइस क्लोनिंग बेहद खतरनाक हो गई है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।